दोस्तों, आज मैं आप लोगों को Samsung Galaxy J6 mobile का charging problem सॉल्व करके दिखाऊंगा। तो फ्रेंड्स, ये जो मदरबोर्ड आप लोग देख रही हो, ये Samsung J6 का बोर्ड है, इसमें चार्ज नहीं हो रहा है, ये इसका मेन प्रॉब्लम है। तो दोस्तों, पहले चार्जिंग केबल लगा के आप लोगों को दिखाता हूँ इसमें क्या हो रहा है। तो देखिए दोस्तों, चार्जिंग बेस पे 5 वोल्ट आ रहा है। ये 5 वोल्ट पहले ओवरलोड प्रोटेक्शन आईसी में जाता है। तो देखिए, ये कैपेसिटर पर 5 वोल्ट आ रहा है। ये प्रोटेक्शन आईसी पे 5 वोल्ट इन होते हैं और 5 वोल्ट आउट होके सीधा चार्जिंग आईसी पे जाते हैं। इसके बाद चार्जिंग आईसी क्या करते हैं, charging IC V bat voltage generate करते हैं। वो वी बैट 3.7 वोल्ट से 4.2 वोल्ट तक होता है। यहाँ से जो वी बैट वोल्ट निकालते हैं वो वोल्ट बैटरी कनेक्टर पे देखने को मिलेगा। यहाँ पे 0 वोल्ट शो कर रहा है, मतलब वोल्टेज नहीं आ रहा है। इसके अंदर चार्जिंग आईसी है, तो यहाँ पे 5 वोल्ट आ रहा है क्या नहीं आ रहा है वो देखना पड़ेगा। तो दोस्तों, हॉट एयर गन की द्वारा ये जो मेटल कवर है इसको उखाड़ देंगे। ये कैपेसिटर पर जो 5 वोल्ट मिलते हैं वो 5 वोल्ट इस रेजिस्टेंस पर मिलना चाहिए। तो चलिए देख लेते हैं।
यहाँ पे वोल्टेज बिल्कुल नहीं आ रहा है। यहाँ पे फाइव वोल्ट आना चाहिए। यहाँ से सीधा यहाँ तक एक जंपर लगाऊंगा, इसके बाद चेक करके देखूंगा। ध्यान से देख लीजिए दोस्तों, जंपर वायर कहाँ से कहाँ तक लगाना है और कहाँ कहाँ कितना वोल्टेज मिलना चाहिए, ये सब आप लोग ठीक से देख लीजिए। थोड़ा जूम करके आप लोगों को दिखाता हूँ। आप लोग देख पा रहे हैं दोस्तों, यहाँ पे फाइव वोल्ट आ चुकी है और आउटपुट वोल्टेज आ चुकी है। बैटरी कनेक्टर पे वोल्टेज चेक करना पड़ेगा। तो देखिए दोस्तों, यहाँ पे फोर पॉइंट थ्री फोर इस टाइप वोल्टेज आ रहा है, मतलब ठीक हो गया है। तो चलिए दोस्तों, अब बैटरी और डिस्प्ले लगा के देख लूँगा। दोस्तों वीडियो इन्फॉर्मेटिव लगे तो और अच्छा लगे तो वीडियो को लाइक, शेयर और कमेंट करना।